हाय, ये इस video सीरीज़ का चौथा video है। लास्ट के तीन वीडियोस हमने जो अपलोड किए उसमें हमने बेसिक और बेसिक फंक्शंस की बात करी है। हमने यहाँ पर बात किया था कि किस तरह से हम डायनेमिक यूआरएल क्रिएट कर सकते हैं और उसमें डेट चेंज कर सकते हैं और उसी में वो सारी चीज़ें हमने देखी है। सो अगर आप ये वाली video डायरेक्टली देख रहे हैं तो प्लीज़ आप पहले की तीन वीडियोस देखिए। तीन वीडियोस में हमने बेसिक कवर किए हैं। सो ये जो फोर्थ video है इसमें थोड़ा सा हम एडवांस लेवल लेंगे जिसमें हम लाइब्रेरी को कवर करेंगे। सो आपके लिए ये आसान होगा समझने के लिए कि, कि बाकी तीन वीडियोस में हमने क्या दिखाया है। सो, इस video में हम शुरुआत कर रहे हैं जहाँ से हमने इसको छोड़ा था video को, थर्ड वाली video को, जिसमें हमने इंपोर्ट डेटा फंक्शन को यूज़ किया था और ये देखा था कि किस तरह से zip फाइल को ये प्रॉपरली रीड नहीं कर पाता और यहाँ पर वैल्यूज़ को सेट नहीं कर पाता है, सेट नहीं कर पाता जिस फॉर्म में हमें चाहिए। बेसिकली ये टेबल फॉर्म में होता है, सो टेबल नहीं आता है यहाँ पर, राइट। अब ये csv टेबल में आने के लिए हमारे पास में डेफिनेटली यहाँ पर इसको फॉर्मेटिंग करना पड़ेगा, जो कि इंपोर्ट डेटा फंक्शन जो फ्री फंक्शंस गूगल की तरफ से होता है वो इतना कैपेबल नहीं है कि यहाँ पर इसको ये अलाइन कर सके along with the CSV procedure. CSV के जो फॉर्मेट्स होते हैं, csv का जो प्रोसीजर है सेट करने का वैल्यूज़ को, उसके अकॉर्डिंग ये अलाइन नहीं कर पाता है। तो इसका सोल्यूशन हम अभी एक प्रीमियम कैटेगरी और दोनों फ्री कैटेगरी दोनों ही वर्जन के एक आ, आपका लाइब्रेरी है उसमें देखेंगे। और लाइब्रेरी को जब हम यूज़ करेंगे तो उसके कैसे हम उसको एडवांस लेवल पे यूज़ कर सकते हैं अपने बड़े किसी टूल्स में, वो भी हम आने वाली वीडियोस में देखेंगे। क्योंकि अपने पास हमने देखा है ना कि हम eod data से रिलेटेड, चाहे वो bhavcopy analysis, वॉल्यूम डिलीवरी, चाहे OHOL वॉल्यूम के साथ में, या चाहे किसी भी टाइप का आपको जो एप्लीकेशंस अपने लिए बनाना होगा गूगल में बेसिकली, वो आपके लिए I think अगर आपको ऐप स्क्रिप्ट या जावास्क्रिप्ट का पता नहीं है, आप बेसिकली जो बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ऐसे आपके लाइब्रेरीज रहेंगे तो हैंडल कर सकते हैं, तो ज़्यादा एफर्ट्स लगाने की ज़रूरत नहीं होगी। सो इस video में मैं यहीं से शुरू कर रहा हूँ कि यहाँ पर इंपोर्ट डेटा जो है इसकी जगह पे अगर डेट हमारे पास यहाँ पर देखेंगे तो यूआरएल तो है, यूआरएल है, बट अपने को इंपोर्ट डेटा के थ्रू ये नहीं आ रहा है। तो हमने आज यहाँ पर दोनों जो हमने बात किया था पिछले वाले video में कि हम आपके सामने लाइब्रेरीज रखेंगे, तो दो लाइब्रेरीज़ की आईडी है ये। जो फर्स्ट वाला है बेसिकली ये फ्री वर्जन में है, इसको आप बहुत पहले से यूज़ करते आ रहे हैं। अगर आप हमारे चैनल पे देखेंगे तो ये बहुत पहले मैंने अपलोड किया था एक video, मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ आपको चैनल, वो मैं यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में उस video का भी लिंक दे दूँगा। बेसिकली मैं यहीं पर बता ही दे रहा हूँ आपको, उस video में अगर जंप नहीं करना है तो चलिए यहाँ पर बता ही देता हूँ आपको, थोड़ा सा टाइम लगेगा इसमें।
एक्सटेंशन पे जाना है आपको, ये वाला यूआरएल आप ये वाला आपको आईडी देखना है, इस पर आईडी भी नीचे मैं यहाँ पर दे दूँगा, कॉपी करना है आईडी। आपको एक्सटेंशन में जा कर के ऐसा वाला पेज खुलेगा। हमें एक्सटेंशन में जाएंगे, ऐप स्क्रिप्ट में जाना है। ऐप स्क्रिप्ट में जाने के बाद आपको ऐप स्क्रिप्ट में जाने के बाद आपको यहाँ पर लाइब्रेरीज पे क्लिक करना है, लाइब्रेरीज ऐड करने के लिए क्लिक करना है। यहाँ पर लाइब्रेरीज ऐड ए लाइब्रेरी, तो यहाँ पर आपको स्क्रिप्ट आईडी डालनी है। यही स्क्रिप्ट आईडी आपको मैंने वहाँ पर कॉपी करने के लिए दिखाया। तो ये मैं यहाँ पर लाइब्रेरीज को कॉपी कर लेता हूँ, राइट। और जैसे ही हम लाइब्रेरीज को कॉपी करेंगे, लुकअप करेंगे इस लाइब्रेरी को, राइट। यहाँ पर सेकंड वर्जन इस लाइब्रेरी का अभी तक चल रहा है। हमने fetch NSE data early investor करके एक एपीआई, एक लाइब्रेरी क्रिएट किया था ऐसे करीब डेढ़ साल पहले वो, और आज भी वो लाइब्रेरी खूब अच्छे से लोग यूज़ कर रहे हैं। सेम लाइब्रेरी मैं आपको बताऊं, बहुत सारे अच्छे अच्छे कमेंट्स आए मुझे कि जो लोगों को अभी तक इस टाइप की लाइब्रेरी, इस टाइप का जो रिक्वायरमेंट्स था वो कहीं पर भी किसी भी वीडियो में या कहीं पर भी किसी भी टूल में नहीं मिल रहा था। तो उस टाइप की लाइब्रेरी यहाँ पर हमने क्रिएट किया था। और ये हमने जैसे ही लाइब्रेरी यहाँ पर सेकंड वर्जन वाला ऐड किया, अपने को कुछ कोड्स लिखने होंगे इस लाइब्रेरी के थ्रू जो इस बैकएंड्स, इस लाइब्रेरी के बैकएंड्स में है, जिससे आप कॉल करेंगे पर्टिकुलर यहाँ पर। इसके लिए हमको कोड करना से दो ऐड फाइल पे क्लिक, स्क्रिप्ट ऐड करना। ऐड करने के बाद यहाँ पर आप अनटाइटल्ड को भी नाम दे सकते हैं, यहाँ पे भी कुछ भी नाम दे सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर मैंने दे दिया। ज़रूरी नहीं है कि वो कोड वहाँ पर लिखा हो, तो आप कुछ भी नाम दे सकते हैं, राइट। डेमो, यहाँ पर माई फंक्शन बाय डिफ़ॉल्ट आपको आएगा। माई फंक्शन बाय डिफ़ॉल्ट जो आ रहा है तो आप चाहें तो एडिट कर सकते हैं। पहला फंक्शन हम क्रिएट करेंगे वो फाइल ओपन होगा तो एक्शन क्या होगा उससे वो क्रिएट कर सकते हैं, जिस पे हम दो मेन्यूज़ लगा सकते हैं बेसिकली, एक csv को लेकर के और इसको लेकर के, क्योंकि इसमें हमने बेसिक जो ये वाला अपना लाइब्रेरी है, इस लाइब्रेरी में बेसिक दो फंक्शन में डाले हैं। पहला फंक्शन था csv को csv को यहाँ पर सेट करने के लिए अपने google sheet में, और दूसरा था zip फाइल के अंदर जो csv पड़ी होती हैं, बेसिकली एक्सचेंज की जो eod कॉपीज़ आती हैं उनके लिए मैं बोल रहा हूँ। तो यहाँ पर देखेंगे तो ये जैसे हिस्टोरिकल इक्विटीज़, ये बेसिकली bhavcopy है, तो ये zip के अंदर csv है, ठीक है, सो उसके लिए है ये। यहाँ पर अभी हम पहले importCsv का ही फंक्शन क्रिएट कर लेते हैं। तो import csv, अपने को फंक्शन का नाम अगर प्रॉपरली डालना है तो यहाँ पहले हम डालते हैं fetch N S C data early investor dot, ये कैपिटल में एफ की वजह से एरर आ रहा है, बाकी ये अपडेशन के टाइम पे हमने गलती से यहाँ पर एफ कैपिटल ही रख रखा है। और यहाँ पर देखेंगे तो जैसे हमने डॉट प्रेस किया, यहाँ पर इंपोर्ट सी एस वी आ गया। सो इंपोर्ट सी एस वी को हम यहाँ पर टैब प्रेस करके तो एंटर कर दिया और उसके आगे हमको ब्रैकेट ओपन क्लोज वाला लगाना है। अब यहाँ पर यहाँ आएंगे और यही सेम जो ये आपने लिया है इसी को आप कॉपी कॉपी करके और पेस्ट कर दीजिए ऐसे, ठीक है, सेम वही पेस्ट हो गया। आपके पास में एक फंक्शन ही रेडी हो गया, ठीक है। यहाँ पर हम इसको सेव कर देते हैं और दूसरा फंक्शन ऐसे ही ऐड करते हैं। तो इसमें एक काम करते हैं, थोड़ा जल्दीबाजी के लिए आपके का टाइम बच जाएगा, मैं हम इसको यहाँ पर पेस्ट करके उसके बाद यहाँ पर दूसरा फंक्शन लेते हैं importZip. देखेंगे आप लिखा है इसमें importZip, तो importZip वाला हम यूज़ कर लेंगे फंक्शन, ओके। उसके बाद आपका यहाँ पर राइट थर्ड हम आएंगे यहाँ पर और यहाँ पर N S C C S V file का भी हम लेंगे। तो यहाँ पर हमने वो पेस्ट कर दिया। उसके बाद पहले यहाँ को ही चेंज करेंगे N S C C S V file, क्योंकि हमने सब सी एस वी फाइल का वो किया है, हम सी एस वी फाइल को इंपोर्ट करने के लिए यूज़ कर रहे हैं। ऑटोमेटिकली सजेशन दे देगा आपको, आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है इसमें। अब यहाँ पर फोर्थ फंक्शन है हमारा import N S C C S V N S C file, right. यह हम जिप के लिए बेसिकली दे देते हैं। ये चार फंक्शन वहाँ पर क्रिएटेड है बैकएंड्स में। अब अगर हम चाहें तो एक कस्टम मेन्यू के लिए यहाँ पर हम कस्टम मेन्यू में ऑलरेडी वहाँ पर हमने ऑन ओपन फंक्शन दिया है, तो हम सेम उसी टाइप का यहाँ पर ऑन ओपन फंक्शन क्रिएट कर लेते हैं। पहले यहाँ लिख लेते हैं, उसके बाद वही पेस्ट कर लेंगे। ऑन ओपन जैसे हमने सर्च किया ऑन ओपन, ठीक। तो इस तरह से आपके सामने यहाँ पर बेसिकली छोटे छोटे कोड यहाँ पर पेस्ट कर दिया हमने। और अब यहाँ पर हम दूसरे वाले ऐप, दूसरे वाले जो अपना लाइब्रेरी है उस वाले लाइब्रेरी के बाद में बात करते हैं। और हम ऐसे आपको ये यूज़ करना है। ये बेसिकली फ्री फ्री वर्जन है, तो इसमें आपका डेटा फेच हो जाएगा। ऐसे ही सेम एक हमने स्क्रिप्ट, हमने सेम इसी टाइप का ऐप स्क्रिप्ट के लिए ही लाइब्रेरी क्रिएट किया है डेटा रिकॉर्ड करने के लिए। आप चाहें तो उसको भी हमारी वाली वीडियोस में देखेंगे तो वहाँ पर डाटा रिकॉर्ड करने का भी दिया है। तो इस एपीआई जो इस वाली लाइब्रेरी का बैकएंड्स में डेवलपमेंट है उसके अकॉर्डिंग हमें एक शीट यहाँ पर क्रिएट करना पड़ेगा। उसका नाम होना चाहिए मस्ट बी कि डाटा ही होना चाहिए, डी ए टी ए कैपिटल में, स्मॉल में नहीं रहेगा, कोई स्पेस नहीं रहेगा, कुछ भी नहीं यहाँ पर होना चाहिए, सिंपल प्लेन डेटा अकेले लिखा होना चाहिए, D A T A, right. और जो भी आपको यू आर एल फेच करना है उसको ले आकर के आप ए वन सेल में रख देंगे, ठीक है। तो एक काम करते हैं, पहले सी एस वी वाला आपके सामने, यहाँ पर आपको सी एस वी वाला चाहिए, ठीक। अभी मैं आपको बताऊँ, इसमें जो आपको इम्पोर्ट, इम्पोर्ट ये ऑन ओपन वाला है, इसको आपको एक बार रन कर लेना है। अच्छा, ये जब रन करेंगे तो आपको ऐसे ऑथराइजेशन के लिए पूछेगा, आपको बेझिझक, क्योंकि आप आ, ये हमने अपने यूज़ के लिए ही डेवलप किया है, हम किसी टाइप का इसको कहीं पर लिस्ट नहीं कर रहे हैं, पब्लिक जो अपना आ, मतलब आप प्लेटफॉर्म्स हैं जो जहाँ पर हम सेल करते हैं बेसिकली उस टाइप के प्लेटफॉर्म पे हम सेल नहीं करने के लिए कर रहे हैं। तो हम इसको यहाँ पर फ्री वर्जन की वजह से कि हम यहाँ पर जो यूज़ करने के लिए अभी दे रहे हैं, अपने यूज़ के लिए बनाया है, तो हम इस टाइप से यहाँ पर आपको एक्सेस तो मांगेगा, ठीक है, वो एक बात है, आपको ये एक्सेस देना है बड़े आराम से। अकाउंट सेलेक्ट करना है और अलाउ पे क्लिक करना है। ऑथराइजेशन सक्सेसफुल होने के बाद आपका ये ऐसा एग्जीक्यूशन स्टार्टेड एंड कंप्लीटेड आ जाएगा। यहाँ पर आपको ऐसा फंक्शन मिलेगा fetch C S V fetch zip, ठीक, मैं कस्टम मेन्यू एज ऐड हो जाएगा। पहले यहाँ देखेंगे हेल्प तक था, अगर आप नॉर्मली देखेंगे तो यहाँ हेल्प तक था, इस वाले में ऐड हो गया यहाँ पर, ठीक है। अभी फेच में जाएंगे, सी एस वी पे क्लिक करेंगे, और क्योंकि हम ये सी एस वी फेच, ध्यान से समझिएगा, तो यही बता रहा है, हमने यहाँ पर तो देखिए यू आर एल पेस्ट किया है, हमको जो यू आर एल फेच करना है, यू आर एल को जो हमको यहाँ पर सेट करना है, इसका आउटकम सी एस वी को सेट करना है, उसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पर सीधा जाना है फेच पे और फेच सी एस वी पे क्लिक करना है।
फेच csv पे देखेंगे तो enter start column number, enter start column number, कहाँ से स्टार्ट करना है, किस कॉलम से। अगर आपको यहाँ से करना है तो वन टू फिर थ्री ऐसा करके आपको यहाँ पर एंटर करना है। तो हमने यहाँ पर जैसे ही किया अपने आप यूआरएल को रीड करेगा वो, और आपको सिर्फ यहाँ पर डालना है वन टू जो भी आपको डालना है। अच्छा, बाई डिफ़ॉल्ट ये सेकंड वाला ही रो लेगा, ठीक है, बाई डिफ़ॉल्ट सेकंड वाले रो से शुरू होगा क्योंकि फर्स्ट रो में आपका यूआरएल रहेगा। ओके, आपको जो भी यूआरएल से डायनेमिक यूआरएल बनाना है, आपके पास में इतना इनफ स्पेस होता है, वहाँ कहीं पे भी क्रिएट कर सकते हैं। डेट क्रिएट करना वो सब आप कर सकते हैं, वो जैसा हमने उसमें बताया, ठीक है। अभी यहाँ पर देखेंगे ये आपका csv वाला हो गया। अगर इसी की जगह पे आपके सामने जिप वाला होगा तो क्या करेंगे, तो अभी हम जिप वाला कॉपी कर लेते हैं, फिर इस, इस वाले में ही पेस्ट करते हैं डेटा में, ठीक। यहाँ पर हमने जिप का यूआरएल पेस्ट कर दिया, जिप वाला है यूआरएल, ठीक है। अब इसके लिए हमको सिंपली जाना है यहाँ पर जिप में, फेच जिप में, और यहाँ पर जिप फाइल नंबर। तो इस वाले में हमारे पास में केवल मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पहले तो मान लीजिए यही वाला, यही वाला हमने यहाँ पर पेस्ट किया है, ठीक है। तो हम यहाँ आते हैं, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखेंगे इस वाले जिप फाइल के अंदर यहाँ पर देखेंगे एक ही आपका एक ही फाइल है। सो इसका जो जीरो रहेगा एक्चुअली, इसका जो जिप फाइल नंबर रहेगा वो जीरो रहेगा। उसके बाद अगर दो होता तो जीरो वन होता, ऐसे करके आपके नंबर्स बढ़ते जाएंगे, ठीक है। तो एक मिनट, हम्म, तो इसमें आप देखेंगे तो जीरो हमारा मतलब एक ही फाइल है, तो जीरो हम सिलेक्ट करेंगे जब हम जिप फाइल फेच कर रहे होंगे। यहाँ पर हमने जिप पे सिलेक्ट किया, फेच जिप, और यहाँ जिप फाइल नंबर हमने जैसे बोला कि जीरो चाहिए, हमने ओके प्रेस किया और स्टार्ट कॉलम, फिर से वही बात, हम कहाँ से शुरू करना चाहते हैं। चलो इस बार हम सेकंड नंबर रो से देख लेते हैं। जब सेकंड नंबर रो से शुरू करेंगे तो ध्यान दीजिएगा जो पार्टिसिपेंट वाइज ओपन इंटरेस्ट है ये ओवरराइट नहीं होगा, ये आपको मैनुअली क्लीन करना पड़ेगा, ठीक है। या अभी हम फर्स्ट फर्स्ट से ही ले लेते हैं, ओवरराइट हो जाएगा। अगर इधर कुछ कॉलम यूज़ नहीं होंगे तो उधर वो ओवरराइट नहीं होगा। अब देखेंगे यहाँ यूज़ नहीं हुआ, ये ओवरराइट नहीं हुआ, बाकी डेटा यहाँ पर आकर के।
तो फर्स्ट तो ये है, अब इस वाले में क्या है कि आपको जो भी डेटा सेट करना है, जो भी आपका डेटा आना चाहिए, इसके लिए कुछ मैंडेटरी रूल्स हैं कि जैसे एक तो फाइल का नाम मस्ट है कि डेटा ही होना चाहिए, जो आपका वर्कशीट रहेगा उसका मस्ट है कि नाम डेटा ही होना चाहिए। दूसरा, आपका ए वन सेल ही होगा जिसमें आपका यूआरएल पेस्ट होगा, तभी ये आपका जा कर के एपीआई वर्क करेगा, तभी आपके फंक्शन काम करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका पहला मेथड। दूसरा मेथड क्या है, आपके पास में एक ऐसा फंक्शन हम क्रिएट करके दे सकते हैं। ये फंक्शन है अपना, वो फंक्शन आप रीयूजेबल मेथड पे किधर भी आपको डेटा ले आएगा। ये आपका आता है इस वाले में, जहाँ पर हम इस वाले जो यहाँ पर ये वाला लिखा है स्क्रिप्ट आईडी, ये वाला हम यूज़ करेंगे लाइब्रेरी आईडी के लिए। तो यहाँ पर हमने लाइब्रेरी आईडी कॉपी कर लिया है और यहाँ पर आकर के हम सेकंड लाइब्रेरी ऐड कर लेंगे। यहाँ पर हम पेस्ट करेंगे, क्लिक किया और नंबर वन वर्जन सेलेक्ट करेंगे, राइट। लुकअप करने के बाद इधर नंबर वन वर्जन सेलेक्ट किया, फिर से लुकअप करके देख लीजिए, हेड आया, हेड को छोड़ के डेवलपमेंट मोड को छोड़ करके फर्स्ट वर्जन सेलेक्ट करना है एंड इसको कुछ नहीं करना है, आइडेंटिफायर को सेव कर देना है। जैसे ही आप सेव करेंगे आपके पास में इस फंक्शन का भी यहाँ पर लाइब्रेरी ऐड हो गया। अब आपको इसी में ऐड करना है, इसी में कर लीजिए, आपको ये क्लीन करना है, क्लीन कर लीजिए। मैं आपको बाद में ये उठा करके इन बॉक्स में दे दूँगा, आप चाहें तो उधर भी कॉपी पेस्ट कर सकते हैं, या अगर ये भी बेटर होगा कि आप प्रैक्टिस करने के लिए चाहें तो अगर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नहीं मिले तो आप प्लीज़ यहीं से आप देख देख के टाइप कर लीजिएगा, थोड़ा टाइम लगेगा। यहाँ पर अभी हम आते हैं, अगेन हम वही सेम फंक्शन का करेंगे, हम फंक्शन पहले लिखेंगे, ठीक है, फंक्शन का स्पेस, देन हमें नहीं पता एग्जैक्टली बैकएंड में हमने कौन कौन से फंक्शन रख रखे हैं, राइट। एक एग्जांपल के लिए मैं बोल रहा हूँ, मुझे तो पता ही है, बट मैं कैसे वो बता रहा हूँ कि अगर अपने को ये चेक करना है सो हम क्या कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने ब्रैकेट, फिर यहाँ, अब यहाँ इसी के बीच में हम बाद में फंक्शन का नाम इसको दे देंगे, तब तक हम इसमें क्या करते हैं, प्रीमियम फंक्शन डॉट, अब देखेंगे इसमें बेसिकली थ्री टाइप्स के फंक्शन हैं, get C S V, get webs, get web data, get zip C S V data. तो हम क्या करने वाले हैं अभी में, पहली पहली बात तो ये कि अगर हम इसको, क्योंकि हमारा ये अगर हम इसको csv डेटा के साथ में आपको देते हैं, आई थिंक ये आपको ज़्यादा टाइम भी लग जाएगा। और अभी कितना टाइम हो गया वीडियो में, बेसिकली एग्जैक्टली नहीं पता चल रहा, राइट, अराउंड 19 मिनट हो गया है। मैं टाइम वेस्ट नहीं करते हैं इसके लिए, मैं सिंपली क्या करता हूँ आपके लिए कॉपी करके इधर पेस्ट करके आपको दिखाता हूँ, या फिर इधर ही हम नोट डाउन कर लें इसको भी कहीं तो। आई थिंक कॉपी करने में भी और इधर ही तो रखा है ये, पर ठीक है हम लोग ऐसे ही कर लेते हैं। फंक्शन और गेट सी एस, पहले इसको ब्लैंक फंक्शन में कन्वर्ट कर लेते हैं, बाद में इसको हम रेडी करेंगे। Premium function dot get C S V data, अब हम इसमें देंगे यू आर एल, इसमें यू आर एल ही देंगे बिकॉज हम csv डेटा के लिए ले रहे हैं, यू आर एल दे देंगे, राइट। अब यू आर एल देने के बाद यहाँ पर हम सेम यही फंक्शन उठाएंगे। अगर हम इसको एक काम और कर सकते हैं, प्रीमियम फंक्शन फंक्शन से रिटर्न करेंगे, राइट। ये अपना रेडी हो गया। अब हम यहाँ रिटर्न रिटर्न स्पेस, तो हमारा क्या होगा, ये वाला अपना इस वाले फंक्शन को रिटर्न करेगा, ठीक है। इसका थोड़ा सा इम्प्रूव्ड वर्जन मैं नीचे पेस्ट कर दूंगा बिकॉज वो क्या है, आपको फिर मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। दूसरी बात, वहीं के वहीं से आप उसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इस टाइप से हम मतलब csv डेटा के लिए यूज़ कर सकते हैं, काइंड्स ऑफ सेम हम उसके लिए भी यूज़ कर सकते हैं csv प्रीमियम के लिए। एग्जैक्टली मैंने एक्चुअली प्रिंट भी किया है, पूरा प्रिपेयर किया है। मैं एक मिनट में देख कर तो मैं एक मिनट दीजिए, मैं इसको कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ बिकॉज ये सेम वर्क हमने किया है, क्यों टाइम वेस्ट करेंगे।
ये देखिए इवन सारा का सारा यहाँ पर ये मिल गया। अभी अभी इसको रिमूव कर देते हैं। सेम यही एक्शन लिया है मैंने पहले, सेम ही एक्शन किया है, देखेंगे आप यहाँ गेट CSV डेटा, सो यहाँ पर डेटा और हम रिटर्न कर लेंगे। तो ये ऑलरेडी है अपने पास में। मैं यहाँ पर आपको ये दिखाता हूँ अपने पास में फिर क्या करना है। ये आ, ये दूसरे उसका पार्ट है, ठीक है, ये आपका प्रीमियम वाले का है, राइट। तो आपको यहाँ ये प्रीमियम वाले का है, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे तो आपका गेट CSV डेटा और जिप जिप का डेटा और web data. Web data basically बहुत यूज़फुल है। अभी मैं थोड़ी देर में दिखाता हूँ आपको कि किस तरह से आप ऐसे जो बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं धनी कंट्रोल की, वो तो आप समझ गए होंगे वहाँ के HTML file को बेसिकली जो बहुत पॉपुलर मेथड लोग आजकल सब कॉपी पेस्ट कर करके और अपने आप को बताएंगे कि उन्होंने किया है। एक्चुअली आप पूरा यूट्यूब देखेंगे तो उसमें जो फर्स्ट google sheet पे ऑप्शन चेन क्रिएट किया वो आ, हमने किया था, और उसके बाद हमसे किसी और ने लेकर के वो पब्लिश कर दिया यूट्यूब पे, ठीक है, फर्स्ट टाइम। सो वो भी एक है, आ, और इवन वो तो मुझसे ही शीट लेकर के यहाँ पे रीसेल करते हैं। बहुत सारा ऐसा हुआ शुरुआत में, और ये बड़ा तकलीफ़ वाला मैटर होता है कि जब आप किसी दूसरे के कंटेंट को उठा करके आप को मैनिपुलेट कर रहे हैं, वो तकलीफ़ होती है थोड़ी। यहाँ पर आप देखेंगे और बहुत सारे ऐसे, मैं तो कहता हूँ कि जो ऐसे करते हैं वो दरअसल कहीं ना कहीं उनके दिल में चोरी तो है ही है, और क्या ग्रोथ करेंगे। और बीच में थोड़ा सा हम बातों को सोच के डिस्टर्ब हो गए कैसे हुआ एक दो सिचुएशंस में। यहाँ पर देखेंगे तो मैंने पेस्ट कर दिया है, ये प्रीमियम वर्जन वाला है, तो आप सिंपली पेस्ट सेव कर दीजिए। यहाँ पर आएंगे, अभी आपने देखा कि थोड़ी देर पहले ये वाला जो फाइल था, ठीक है, यही वाले पे, अच्छा यहाँ पर अभी देखिए आर्काइव ये भी आ रहा है कि could not fetch URL, ये भी एक प्रॉब्लम है, बीच बीच में इंपोर्ट डेटा में आ जाता है, राइट। तो इसको अगर इसी को आपको मैं दिखाऊं, सेम इसी को URL सेम है, बस हमें अपना फंक्शन यूज़ करना है गेट CSV डेटा, ठीक है। हमने इसी के आगे जस्ट, अच्छा यहाँ ये zip फाइल वाला है, ध्यान दीजिए zip फाइल वाला है, सो zip फाइल वाले के लिए हमको गेट zip CSV डेटा वाले पे क्लिक करना है। ये करके हमको यहाँ पर आपको याद होना चाहिए कि ये क्यों हुआ था प्रॉब्लम, राइट। हमारा इसमें देखेंगे तो जो ये प्रॉपरली फेच नहीं कर पा रहा था वो फाइल्स में उस csv को इस टाइप से इस फॉर्मेट में ऐसे, मतलब वो प्रॉपरली अलाइन ही नहीं कर पा रहा है, ठीक है। और जहाँ पर ये इंक्रिप्टेड है सो वो पॉसिबल ही नहीं है, जिप को एक्स, जिप को अनजिप नहीं कर पा रहे हैं बेसिकली। तो इसकी जगह पे हम यूज़ करने वाले हैं अपना वाला premium function get, get zip C S V data वाला यूज़ करेंगे और एंटर करेंगे। और सिंपली इसमें हमें एक तो यूआरएल डालना है और दूसरा जिप फाइल नंबर डालना है, ठीक है। तो जिप फाइल नंबर हम यहाँ पर डालेंगे और हमारा जिप फाइल नंबर इसमें ज़ीरो ही है, तो विदाउट आपको कोटेशन इसमें सिंपली बस एज ए नंबर डालना है, ज़ीरो हमने डाला जैसे, और ओके कर दिया। ऑटोमेटिकली लोड करके अपने को वो डेटा दे देगा। और बड़ी बात क्या है इसमें कि आपको ये जो डेटा का आउटकम आएगा, ओके, ये सब अलाइंड है, यहाँ पर सिर्फ इसकी वजह से दिखाई दे रहा है, तो ये सब ही अलाइंड है। इसमें आप देखेंगे सब डेटा आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर जो बेनिफिट है इस पर्टिकुलर फंक्शन का, जो प्रीमियम फंक्शन है, इसका फंक्शन का ये फ़ायदा है कि पहली बात तो आपको एक कॉमन टाइप का फंक्शन जो इंपोर्ट डेटा है, इंपोर्ट, वो आपको यूज़ नहीं करना है, क्योंकि वो तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सभी यूज़ कर रहे हैं और उस पर कहीं ना कहीं जो भी जो भी वहाँ पर इशू होगा वो एक बहुत ह्यूज लेवल पे यूज़ किया जाने वाला है, सो वहाँ पर प्रॉब्लम तो फेस किया हो सकता है। यहाँ लेकिन कैसा है आपको कि ये सिंपली हमने कस्टम क्रिएट, इसको हमने खुद ही बनाया है, कस्टम क्रिएटेड फंक्शंस हैं बेसिकली। और दूसरा क्या, इसको आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं, लाइक इंपोर्ट डेटा ही, जैसे इंपोर्ट डेटा यूज़ कर पा रहे थे तो देखा आपने पहले वाले में जो हमने फ्री वाला दिया था वहाँ पर आपको मैंडेटरी था कि फ़ाइल का नाम डेटा ही रखना है और इसको आर्काइव ए सेल में ही होना चाहिए आपका यूआरएल। लेकिन इसके केस में क्या है, आप इस फंक्शन को कहीं पे भी मूव कर सकते हैं। सपोज़ यहाँ पर देखिए मैंने कंट्रोल सी किया, ठीक है, ले के आके यहाँ कहीं पे भी मान लीजिए यहाँ हमने पेस्ट कर दिया, हमको यहाँ पे ही डाटा मिल जाएगा, राइट। सो ये वाला बेनिफिट आपका इसमें है कि आप कस्टम क्रिएट ये वाले फंक्शन में, प्रीमियम वाले में आप यहाँ पर ये यूज़ कर सकते हैं, देखेंगे तो, ठीक है। दूसरा ऐसा ही आपका csv के लिए है, काइंड ऑफ सिमिलर एकदम, तो वहाँ पर आपको कैसे करना होता है वो दिखा देता हूँ। इवन तो बहुत सिंपल है, आप डालेंगे अगर इसमें गेट CSV data. तो इस पर आप एंटर करेंगे और आपको अगर यूआरएल नहीं भी डालना है, यूआरएल यहीं पर बाय डिफ़ॉल्ट है आपका, आप सोच रहे हैं यहीं पेस्ट करके छोड़ दिया हो और यहीं से यूआरएल का आप सिर्फ रेफरेंस दीजिए और एंटर मार दीजिए, आपको ऑटोमेटिकली वहाँ पर फिच कर लेगा, ठीक है। दूसरा क्या है, आपको अगर यूआरएल वहाँ से नहीं करना है तो आप इसको कोटेशन में भी लेकर के आप डाल सकते हैं इसी को ही। तो ये C S get C S V data और गेट zip CSV, ये दोनों टाइप की, दो टाइप के आपको मैंने दिखाए कि यहाँ पर किस तरह से आप उसको यूज़ कर सकते हैं। दूसरा, अब आपको मैं लास्ट में इसमें दिखा रहा हूँ कि यहाँ पर थर्ड वाला जो है वो अपना वो वेब डेटा स्क्रैप करने के लिए है। सही तो है ना, आई थिंक यूआरएल लग तो रहा है। अच्छा, आर्काइव सी है तो सही, कॉपी कर लेते हैं। अच्छा, यहाँ देखिए आ ही गया। एक तो तरीका ये है कि उसका सीधा सेल का रेफरेंस दे दीजिए, उससे आ जाएगा। दूसरा आपका तरीका वही है जो आपको पता है इम्पोर्ट एचटीएमएल में, चाहे इसको कोटेशन के अंदर में यहाँ पर वो यूआरएल पेस्ट करिए और एंटर मार दीजिए, तो उससे भी आ जाएगा। एक ये तरीका है। अब हम यहाँ पर लास्ट वाला फंक्शन देखते हैं जिसमें आप अपना लाइक जैसे आप ये यूज़ करते हैं, import H T M L use करते हैं। आपने देखा होगा इम्पोर्ट एच टी एम एल में यू आर एल डालते हैं, फिर क्वेरी उसको डालते हैं। तब ये वाला आप जब यूज़ करते हैं तो उसमें आपको टेबल आती है। तो इसी वाले फंक्शंस की जगह बात करें, एक यू आर एल मैं ले लेता हूँ, आप लोग समझ जाइएगा स्क्रीन पे, तो यही शो करेंगे। आप देखेंगे तो इसमें एक ये वाला यूआरएल जो हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। और इसके बाद हम इसमें टेबल टाइप करते हैं, फिर फर्स्ट नंबर टेबल यूज़ करते हैं या सेकंड नंबर जो भी है उसका डेटा बेसिकली आता है। फर्स्ट नंबर पे जैसे एम्प्टी है तो ये हुआ, सेकंड पे ट्राई करते हैं तो सेकंड पे वो होता है कि जो भी डेटा है वो आया। एक तो तरीका ये है जो आप इंपोर्ट फंक्शंस यूज़ करते हैं, इसका ही अल्टरनेटिव सॉल्यूशंस हमने प्रीमियम वाले में दे रखा है। आप चाहें तो इसको नहीं यूज़ करके जब आपको ये प्रॉब्लम देता है, उससे बेटर जो है, उससे भी इम्प्रूव्ड है जो वो ये है कि आप इसी की जगह पे, जैसे यहाँ पर आपको ये टेबल वेबल लिखना पड़ा, ठीक है, आपको कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है, सीधा इसको ब्रैकेट क्लोज करिए और इस इंपोर्ट एच टी एम एल की जगह पे अपना फंक्शन रिप्लेस कर दीजिए गेट गेट वेब डेटा, इसको आप क्लिक करेंगे यूआरएल एंड इसमें सेकंड चीज़ पूछेगा लेंथ, लेंथ ऑफ कॉलम, मतलब कितने कॉलम का डेटा है वो बेसिकली। आपको ये कैसे पता चलेगा, जब वेबसाइट या वेबसाइट पे आप टेबल देख रहे होंगे तो एक रफली आइडिया लग जाएगा आपको कि one two three four five six seven eight nine ऐसा करके आप गिन लीजिए, उससे दस कॉलम फालतू ही डाल दीजिए, कोई इशू नहीं है। तो यहाँ पर देखिए अगर मैं रैंडमली इसको थर्टी डाल देता हूँ, ठीक है, अब थर्टी तो है नहीं, मुझे भी पता है दस पंद्रह है, बट एक्स्ट्रा मैंने डाल दिया। सो क्या होगा, लेंथ ऑफ कॉलम्स के अंदर अंदर, उसी के अंदर अंदर ही आ जाएगा। देखिए मैंने इसको एंटर किया, फंक्शन अपना वाला ही हमने यूज़ किया है, और देखिए यहाँ पर और पिछले वाले में, ये वाले में और उस वाले में अपने को यहाँ पे कुछ नहीं करना पड़ा है, सिंपली लेंथ ऑफ लेंथ डाला हमने और ये आ गया ऑटोमेटिक, अपने आप फेच कर लेगा। अपने को टेबल आइडेंटिफाई टेबल आइडेंटिफाई नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है। इवन ऐसे बहुत सारे यूज केस हो सकते हैं पर्टिकुलर ऐसी वेबसाइट्स पे, तो वहाँ पर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और भी हैं एक दो, जैसे ये भी यूआरएल एक, मतलब ये किसी भी यूआरएल पे आप उसमें मोस्टली यूज़ कर सकते हैं। तो ये था इस वाले में भी मैंने दिखाया कि किस तरह से आप ये फ्री वाला फ्री वाला अपना लाइब्रेरी यूज़ कर सकते हैं और पेड वाला भी जो ये प्रीमियम वाला बेसिकली है वो भी यूज़ कर सकते हैं। आप कोई सा भी उसमें यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको इससे रिलेटेड अलग से सेपरेट कोई कस्टम रिक्वायरमेंट्स है तो आप उसके लिए मुझे कांटेक्ट भी कर सकते हैं। WhatsApp नंबर मैं आपको शेयर कर देता हूँ। यहाँ पर WhatsApp नंबर मेरा आपको मेंशन है seven two eight seven one nine, ये आप मेरा WhatsApp नंबर है, ओनली WhatsApp है इस पर, और आप कॉल ना करें तो वो ठीक रहता है, क्योंकि कॉल का किसी के पास टाइम नहीं होता है, आपको ही पता है। आप बेसिकली WhatsApp डाल के छोड़ सकते हैं। हम लोगों को जब भी वहाँ पर शेड्यूल मिलता है, टाइम मिलता है, तो हम कॉल कर सकते हैं आपको। WhatsApp कॉल ही होती है, WhatsApp कॉल पे बता सकते हैं कस्टम रिक्वायरमेंट्स के लिए। बाकी इस वाली सीरीज में जो भी पूरी जो भी मैं दे सकता हूँ, इसके बाद ये तो अपना सिर्फ और सिर्फ लाइब्रेरी बेस है। अगर यहाँ पर आपका बहुत सिंपल यूज़ केस था तो आप यहाँ पर आप अपना एंड कर सकते हैं। इसमें डेटा आपको मैंने स्क्रैप करना दिखा दिया। अगर आपको अलाइनमेंट वगैरह और बाकी चीज़ें किस तरह से डेटा को अलाइन करते हैं अपने फंक्शंस और फार्मूला के थ्रू, बेसिकली अभी इसलिए चल रहा है कि जब तक अपने पास डेटा ही नहीं होगा तब तक ये यहाँ पर आने वाले जो फंक्शन और फार्मूला हैं इनका यूज़ केस नहीं है, चार्ट्स का यूज़ केस नहीं है, फंक्शन का यूज़ केस नहीं है। तो आ, ये सब अपना बाद का, यहाँ पर जो मैंने फर्स्ट वीडियो में दिखाया था वो सब अभी आपका ये डेटा आने लगेगा उसके बाद ही होगा। तो पहला तो मैं ये जो डेटा यहाँ पर दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, ये डेटा आ जाना चाहिए। तो डेटा आने के लिए हमारे पास में बेसिकली लाइब्रेरी वाला वर्जन आ ही गया है, दोनों ही टाइप के। पूरी आप फ्री वाला कभी भी यूज़ वाला कहीं से भी यूज़, कब किसी भी जगह पे यूज़ करिए। और जो पेड वाला है, प्रीमियम वाला है जो बेसिकली, वो आप स्पेसिफिक केस में हो सकता है, लगता है कि बहुत ज़्यादा नहीं उसमें ऐसा फंक्शन हो, अदरवाइज़ इससे भी, इसका भी अल्टरनेटिव तो फ्री वाला इंपोर्ट डेटा इंपोर्ट फंक्शन वाला सारा यही है। ये था वीडियो में। नेक्स्ट वाली वीडियो में हम कवर करेंगे कि किस तरह से अपने को अगर इसमें कस्टम मॉडिफिकेशन करना है हम यूज़, अगर रिक्वायरमेंट्स रही तो उसी के बीच में, जैसे मैंने बोला है कि हम बाद में ऐप स्क्रिप्ट पे शिफ्ट होंगे, ऐप स्क्रिप्ट में देखेंगे कि किस किस तरह से आता है। अभी इससे ही रिलेटेड जैसे फ्री वाले फ्री वर्जन में ही अपने डेटा रिकॉर्ड्स करने का या फिल्ट्रेशन करने का वो सब भी स्क्रिप्ट्स हैं, तो वो हम आने वाली वीडियोस में वन बाय वन करके शेयर करते चलेंगे। मेरा ये इंटेंशन है, मेरा ये वीडियोस का मेन इंटेंशन ये है कि जो बहुत बेसिक बेसिक छोटी छोटी चीज़ें हैं जो कहीं ना कहीं छूट जाती हैं, और अगर मुझे आता है तो मैं सोचता हूँ कि चलो ठीक है सभी को आता होगा, तो वो गलत एक धारणा थी मेरी। बहुत सारे ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चंस आए जो मैंने चार पाँच महीने लगातार उसको एनालाइज़ किया कि जो एक टाइप का ग्रुप है वो कहीं ना कहीं अभी भी google sheet को लेकर के अब नहीं है, और इवन कुछ लोगों को तो google sheet और एक्सेल शीट का डिफरेंस, इसीलिए ये वाली वीडियो सीरीज़ पूरी की पूरी इस वीडियो सीरीज़ में हम यही बात करते आ रहे हैं कि छोटी-छोटी चीज़ों को आप कवर करिए, छोटी-छोटी चीज़ों को आप समझिए, उसके बाद शायद आप अपने लिए एक बेहतर टूल बना पाएंगे, वो चाहे आने वाले टाइम पे आपको किसी का सहारा मिले या ना मिले, ठीक है, तो उस टाइम पे आपके लिए बहुत बेहतर टूल साबित होगा शायद, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।